Hi welcome to learn with HKR. तो आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि आप अपने डेटा की Formatting Excel के अंदर किस तरीके से कर सकते हो। और डेटा की Formatting के लिए आपको होम टैब के अंदर स्पेशली तीन ग्रुप मिल जाएंगे। सबसे पहला ग्रुप आता है हमारे पास फॉन्ट, सेकंड आता है हमारे पास अलाइनमेंट और थर्ड आता है हमारे पास नंबर। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे फॉन्ट की। तो फॉन्ट के अंदर एक बटन है जिसके ऊपर लिखा हुआ है बी। अब इस बी का मतलब क्या है? इस बी का मतलब है गाइस बोल्ड। अब ये क्या करता है, आपके टेक्स्ट को हाईलाइट करने का काम करता है। जैसा कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैंने एक हेडिंग लिखी थी Formatting In Excel। अब मुझे क्या करना था, इसे हाईलाइट कराना था, तो मैंने क्या करा, इसे बोल्ड कर दिया। तो चलिए मैं आपको इसका प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। मैंने सेल को सिलेक्ट करा, सिलेक्ट करने के बाद इस बोल्ड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर दिया। तो क्या हुआ, मेरा टेक्स्ट यहाँ पे बोल्ड हो चुका है। इसी तरीके से अब मुझे क्या करना है, इसे अनबोल्ड करना है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, अगेन उस बटन के ऊपर क्लिक कर सकता हूँ या फिर बोल्ड की शॉर्टकट की को यूज करके कंट्रोल प्लस बी प्रेस कर सकता हूँ। और जैसे मैं यहाँ पे कंट्रोल प्लस बी प्रेस करूंगा तो ये बोल्ड हट जाएगा, मतलब अनबोल्ड हो जाएगा। और अगेन मैं कंट्रोल बी प्रेस करता हूँ तो क्या हो जाएगा, ये अगेन बोल्ड हो जाएगा। और नेक्स्ट इसी के साइड में एक आई वाला बटन आता है। इस आई वाले बटन का मतलब होता है इटैलिक, कि अगर आपको अपने टेक्स्ट को थोड़ा सा तिरछा करना है तो आप यहाँ पे यूज कर सकते हो इटैलिक का। तो मैं करके दिखाता हूँ आपको। तो मैंने यहाँ पे इटैलिक वाले सेल के ऊपर कर्सर रखा, उसके बाद मैंने इस इटैलिक के ऊपर क्लिक करा तो क्या हुआ, मेरा टेक्स्ट थोड़ा सा तिरछा हो गया। तो गाइस इसकी भी एक शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस आई। और जैसे ही मैं आप अगेन कंट्रोल प्लस आई करता हूँ तो यहाँ से मेरा इटैलिक हट जाएगा और अगेन कंट्रोल प्लस आई करूंगा तो ये क्या हो जाएगा, अगेन इटैलिक हो जाएगा। इसके बाद इसके बराबर में भी एक बटन आता है आपका अंडरलाइन का। ये क्या करता है कि अगर आप किसी टेक्स्ट को सिलेक्ट करके इसके ऊपर क्लिक कर देते हो तो आपके टेक्स्ट के नीचे एक लाइन आ जाती है। तो ये क्या करता है, उस टेक्स्ट को लाइन के अंदर कर देता है। तो इसका मतलब होता है यहाँ पे अंडरलाइन। तो कभी भी अगर आपको टेक्स्ट के नीचे लाइन चाहिए होती है तो आप यहाँ पे यूज कर सकते हो अंडरलाइन। तो गाइज इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल यू, और मैं कंट्रोल यू प्रेस करूंगा तो ये अंडरलाइन हट जाएगी और अगेन प्रेस करूंगा तो लाइन आ जाएगी। इसके बाद मैं आप लोगों को बताता हूँ बॉर्डर, कि अगर आपको अपनी सेल के अंदर बॉर्डर देना है तो आप इस बटन के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के बॉर्डर देखने को मिल जाएंगे। कि अगर आपको टॉप में बॉर्डर देना है तो टॉप बॉर्डर सेलेक्ट करोगे या फिर बॉटम में बॉर्डर देना है तो बॉटम बॉर्डर सेलेक्ट करोगे। लेकिन मुझे अभी क्या करना है, चारों तरफ बॉर्डर देना है, तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूंगा ऑल बॉर्डर। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे ऑल बॉर्डर को सिलेक्ट करा और अपनी सेल के ऊपर से कर्सर को हटा दिया तो यहाँ पे देखो गाइस मेरी सेल के ऊपर बॉर्डर आ चुका है। ये तो था सिंगल सेल के ऊपर बॉर्डर लगाना, लेकिन अगर मैं इसे एक रेंज को सिलेक्ट करके और फिर उस बॉर्डर के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये क्या करेगा, मेरी सारी सेल के ऊपर बॉर्डर को अप्लाई कर देगा। तो मैं इसे यहाँ पे अंडू कर देता हूँ कंट्रोल प्लस जेड, और उसके बाद अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ जो कि है बैकग्राउंड कलर। कि अगर आपको किसी भी सेल के अंदर बैकग्राउंड में कलर देना है तो आप क्या करोगे, इस वाले बटन के ऊपर क्लिक करोगे और यहाँ से आप डिफरेंट डिफरेंट कलर को यूज करके उसके बैकग्राउंड में कलर को अप्लाई कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे येलो कलर सेलेक्ट करा तो मेरी सेल के बैकग्राउंड में कलर कौन सा आ गया यहाँ पे, येलो।
इसी तरीके से अगर आप फॉन्ट को कलर देना चाहते हो तो आप क्या करोगे, टेक्स्ट को सिलेक्ट करोगे और यहाँ से फॉन्ट को यहाँ पे कलर दे सकते हो, जो भी आपको कलर देना है। तो गाइज आपको बैकग्राउंड कलर लगाना तो आ गया, लेकिन अब अगर इसे रिमूव करना है तो आप क्या करोगे, तो उसके लिए आप इसी बटन के ऊपर अगेन क्लिक करोगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है नो फिल, और जैसे ही आप नो फिल के ऊपर क्लिक करते हो तो आपका बैकग्राउंड कलर क्या हो जाता है, रिमूव हो जाता है। नेक्स्ट अगर आपको फॉन्ट का साइज इंक्रीज या फिर डिक्रीज करना है, तो अगर आपको इंक्रीज करना है तो आप यहाँ पे कैपिटल ए वाले बटन के ऊपर क्लिक करके अपने फॉन्ट का साइज इंक्रीज कर सकते हो। इसी के साथ अगर आपको डिक्रीज करना है तो आपको स्मॉल ए के ऊपर क्लिक करके अपने फॉन्ट का साइज डिक्रीज कर सकते हो। और फॉन्ट साइज को इंक्रीज और डिक्रीज करने का आपको एक अलग ऑप्शन भी दिया जाता है यहाँ पे, जिसके अंदर आपको यूनिट दिखा के फॉन्ट साइज को इंक्रीज और डिक्रीज किया जाता है। तो आप यहाँ से भी फॉन्ट साइज इंक्रीज या फिर डिक्रीज कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे इसे 20 कर दिया। देन उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे फॉन्ट स्टाइल की। अब ये फॉन्ट स्टाइल क्या होता है कि अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट फॉन्ट स्टाइल मिल जाते हैं। आपको जो भी फॉन्ट स्टाइल पसंद आए तो वो आप अपने डॉक्यूमेंट के अंदर अप्लाई कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे कोई एक फॉन्ट स्टाइल सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे अल्जीरियन सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद अगर हम यहाँ पे दूसरा फॉन्ट स्टाइल अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी हम कर सकते हैं, और इसी के साथ मैं एक और फॉन्ट स्टाइल इसके ऊपर अप्लाई कर देता हूँ। तो गाइस ये था हमारा फॉन्ट वाला ऑप्शन, जिसके अंदर हमने बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, बॉर्डर और बैकग्राउंड कलर और फॉन्ट कलर, और उसी के साथ हमने फॉन्ट का साइज इंक्रीज या फिर डिक्रीज करके देख लिया। अब बात करते हैं हम यहाँ पे अलाइनमेंट की। तो अलाइनमेंट में आने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा मर्ज एंड सेंटर। तो मैं आपको बताता हूँ मर्ज एंड सेंटर का मतलब क्या होता है। तो मैंने क्या करा है, यहाँ पे मल्टीपल सेल्स को सिलेक्ट कर लिया। अब मैं चाहता हूँ कि मैं इन सारी सेल को सिलेक्ट करके एक ही सेल के अंदर कन्वर्ट करूँ, तो वो आप कर सकते हो मर्ज एंड सेंटर वाला ऑप्शन यूज करके। तो आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो क्या होगा कि आपकी जो ये मल्टीपल सेल्स थी वो एक ही सेल के अंदर कन्वर्ट होके आ गई। तो यहाँ पे हमने इसे मर्ज तो कर दिया, लेकिन मर्ज करने के बाद यहाँ पे हमारा टेक्स्ट जो है वो नीचे की साइड चला गया। लेकिन मैं क्या चाहता हूँ कि टेक्स्ट हमारा ऊपर की साइड ही रहे। तो मुझे क्या करना है, अब इसे अलाइन करना है, और कहाँ पर अलाइन करना है, टॉप में अलाइन करना है। तो अगर आपको टॉप में अलाइन करना है किसी टेक्स्ट को तो आप यहाँ पे इस अलाइनमेंट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हो, टॉप अलाइन। तो मैंने यहाँ पे टॉप अलाइन पे क्लिक करा तो क्या हुआ, ये टॉप में अलाइन हो गया। और इसी तरीके से अगर मैं मिड अलाइन कर देता हूँ तो ये क्या हो जाएगा, मिड में आ जाएगा। और अगर मैं इसे क्या करता हूँ, बॉटम अलाइन कर देता हूँ तो ये बॉटम में आ जाएगा। तो अलाइनमेंट आपके यहाँ पे दो टाइप के होते हैं, एक होता है हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट और एक होता है वर्टिकल अलाइनमेंट। तो हमने यहाँ पे वर्टिकल अलाइनमेंट का तो प्रैक्टिकल देख लिया, लेकिन हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट क्या होता है कि अगर आप अपने टेक्स्ट को लेफ्ट साइड से लिखना चाहते हो तो आप क्या करोगे, यहाँ पे लेफ्ट अलाइन कर दोगे। और इसी तरीके से अगर आपको राइट साइड से करना है तो आप राइट अलाइन करोगे, या फिर सेंटर से करना है तो आप क्या करोगे, सेंटर अलाइन। तो मैं यहाँ पे भी सेंटर सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे क्या सेलेक्ट कर लेता हूँ, मिड। तो मेरा जो टेक्स्ट है वो कहाँ आ गया, मिड में और सेंटर में आ गया। और गाइस कभी कभार क्या होता है ना तो हमें अपने टेक्स्ट का अलाइनमेंट लेफ्ट रखना होता है, ना ही राइट रखना होता है, और ना ही हमें सेंटर रखना होता है। तो अब आप सोच रहे होगे कि आपको अलाइनमेंट रखना क्या है। मैं आपको बताता हूँ कि पहले तो मैं इसे क्या कर देता हूँ, लेफ्ट अलाइनमेंट कर देता हूँ। अब लेफ्ट अलाइनमेंट रखने के बाद मैं क्या चाहता हूँ कि मेरा जो टेक्स्ट है वो यहाँ से बिल्कुल इससे मिलकर स्टार्ट ना हो, थोड़ा सा स्पेस यहाँ पे छोड़कर स्टार्ट हो। तो उसके लिए हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं इंडेंटेशन। तो मैं यहाँ पे इंक्रीज इंडेंट के ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे देखो थोड़ा सा स्पेस इसने यहाँ पे छोड़ दिया। इसी के साथ मैं एक और बार इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो इसने थोड़ा और स्पेस छोड़ा। और अगर मैं हल्का सा इसे वापसी करना चाहता हूँ तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे डिक्रीज इंडेंट के ऊपर कर दूंगा। तो यहाँ पे देखो गाइस, अब ना तो मेरा अलाइनमेंट लेफ्ट है और ना ही राइट है और ना ही सेंटर है। तो ये किसकी हेल्प से करा हमने यहाँ पे इंडेंटेशन की, कि अगर आपको अपने टेक्स्ट को राइट साइड की तरफ मूव करना है तो आप यहाँ पे इंक्रीज इंडेंट को यूज करोगे, और इसी के साथ अगर आपको लेफ्ट साइड में मूव कराना है तो आप यहाँ पे डिक्रीज इंडेंट का यूज करोगे। उसके बाद आती है यहाँ पे ओरिएंटेशन, और ओरिएंटेशन का यूज करने के लिए आप इसके ऊपर क्लिक करोगे। लेकिन जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करते हो तो ये ऑप्शन सारे हाइड है। और ये क्यों हाइड है, क्योंकि हमने अपनी सेल को मर्ज कर रखा है। तो मैं क्या करूंगा, इसे पहले अनमर्ज कर दूंगा। तो अनमर्ज करने के लिए मैंने इसके ऊपर क्लिक करा और क्लिक करने के बाद इस सेल को मैंने सिलेक्ट करा, और सिलेक्ट करने के बाद मैं क्या करता हूँ, दोबारा से इस पे जाता हूँ तो मेरे पास यहाँ पे ओरिएंटेशन के ऑप्शन आ गए। अब मैं क्या करता हूँ, अपने टेक्स्ट को वर्टिकल टेक्स्ट कर देता हूँ। तो अब मेरे टेक्स्ट की ओरिएंटेशन क्या हो गई, वर्टिकल हो गई। इसी तरीके से अब मुझे यहाँ पे नॉर्मल करना है पहले जैसे ही। तो मैं क्या करूंगा, अगेन इसके ऊपर क्लिक करूंगा और वर्टिकल टेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर दूंगा। तो अब मेरे टेक्स्ट की ओरिएंटेशन क्या हो गई, नॉर्मल हो गई। इसी तरीके से आपको यहाँ पे कोई और ओरिएंटेशन सेलेक्ट करनी है तो आप वो भी कर सकते हो। उसके बाद अलाइनमेंट वाले ग्रुप के अंदर आपका एक ऑप्शन आता है रैप टेक्स्ट। अब ये रैप टेक्स्ट क्या करता है, उसके लिए हम क्या करते हैं, अपने सेल के अंदर कुछ डेटा लिख देते हैं। तो मैंने यहाँ पे टाइप करा प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल और एंटर कर दिया। और एंटर करने के बाद मेरा जो टेक्स्ट है वो सेल से बाहर चला गया। लेकिन मैं क्या चाहता हूँ यहाँ पे कि अगर मेरा टेक्स्ट ज़्यादा लंबा हो जाता है तो मैं चाहता हूँ यहाँ पे कि वो सेल से बाहर ना जाए। तो उसे करने के लिए यहाँ पे दो तरीके हैं, या तो हम अपने कॉलम की विड्थ बढ़ा दें, लेकिन मैं ऐसा बिल्कुल नहीं करूंगा कि अपने कॉलम की विड्थ बढ़ाऊं। तो मैं चाहता हूँ यहाँ पे कि मैं अपनी रो की हाइट बढ़ा दूं। रो की हाइट बढ़ाने के लिए मैं यहाँ पे किसके ऊपर क्लिक करूंगा, रैप टेक्स्ट के ऊपर। और जैसे ही मैंने यहाँ पे रैप टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करा तो इसने क्या करा, जो भी वर्ड इस टेक्स्ट के बाहर जा रहे थे उसने क्या करा, इसके अंदर एडजस्ट कर दिया और हमारी रो की हाइट इंक्रीज कर दी। और इसी के साथ हमने अपना अलाइनमेंट वाला ऑप्शन भी कंप्लीट कर लिया। अब बात करेंगे हम यहाँ पे नंबर की। तो नंबर के लिए मैंने क्या कर रखा है, यहाँ पे कुछ डमी नंबर एंटर करा रखे हैं। और नंबर्स के लिए मैं आपको एक शॉर्टकट मेथड बताऊंगा कि आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक करना है। और जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करते हो तो आपके सामने एक विंडो खुल के आएगी और इस विंडो को बोला जाता है यहाँ पे फॉर्मेट सेल्स। अब ये फॉर्मेट सेल्स वाला जो डायलॉग बॉक्स है इसके अंदर होता है क्या, मैं आपको बताता हूँ। तो जिस अलाइनमेंट को आप यहाँ पे यूज कर सकते हो वही अलाइनमेंट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पे आपको फॉन्ट भी मिल जाएगा सेम एज इट इज. और इसी तरीके से बॉर्डर के लिए इसमें एक अलग से ऑप्शन दे रखा है जो कि आपको यहाँ पे मिलता है। और फिल का भी इसमें अलग से ऑप्शन दे रखा है आपको जो कि हम यहाँ से यूज करते हैं। लेकिन हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, नंबर। तो मैंने यहाँ पे नंबर पे क्लिक करा। अब नंबर पे क्लिक करने के बाद मेरे पास यहाँ पे कुछ नंबर सिलेक्टेड है तो मैंने यहाँ पे नंबर को सिलेक्ट करा। तो जब भी हम एक्सेल के अंदर कोई नंबर टाइप करते हैं तो बाय डिफॉल्ट एक्सेल क्या करता है, अपनी तरफ से उसमें डेसिमल वैल्यू ऐड करता है।
लेकिन अगर आप नहीं चाहते कि उसके अंदर डेसिमल वैल्यू रखो तो आप यहाँ पे इसे क्या कर दोगे, जीरो कर दोगे। तो मैंने इसे क्या कर दिया, जीरो। अब मेरा नंबर क्या हो जाएगा, नॉर्मल हो जाएगा। लेकिन अगर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इसे इंक्रीज कर देता हूँ और मैंने यहाँ पे कर दिया थ्री, और जैसे ही मैं यहाँ पे ओके पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखो गाइस, अब मेरे नंबर्स के अंदर जो डेसिमल वैल्यू आ रही है यहाँ पे थ्री आ गई। लेकिन मुझे अब लेकिन मुझे अभी डेसिमल वैल्यू को यूज नहीं करना, तो आप क्या करोगे, दोबारा से फॉर्मेट सेल को ओपन करोगे। फॉर्मेट सेल को ओपन करने का एक तरीका तो मैंने आपको यहाँ से बताया, इसके ऊपर क्लिक करके, और दूसरा तरीका होता है इसका शॉर्टकट मेथड कंट्रोल वन। जैसे ही आप कंट्रोल वन प्रेस करते हो तो आपका फॉर्मेट सेल यहाँ पे ओपन होके आ जाता है। और मैं क्या करता हूँ, इसे अब वन कर देता हूँ, और जैसे ही मैंने यहाँ पे वन करा डेसिमल वैल्यू को और ओके करा, तो अब मेरे तो अब मेरी वैल्यू के अंदर एक एक डेसिमल आ गया। और गाइस डेसिमल वैल्यू को आप यहाँ से भी इंक्रीज कर सकते हो और यहाँ से भी डिक्रीज कर सकते हो। ये भी काफी अच्छा तरीका है आपका डेसिमल वैल्यूज इंक्रीज और डिक्रीज करने का। और इसी तरीके से मैंने यहाँ पे कुछ डेट्स लिख रखी हैं और इस डेट का फॉर्मेट है D D M M Y Y, मतलब डेट, मंथ और ईयर। अब मैं इस डेट का फॉर्मेट चेंज करना चाहता हूँ, तो हम क्या करेंगे, फॉर्मेट सेल को ओपन करेंगे। तो मैंने आपको दो तरीके बताए फॉर्मेट सेल को ओपन करने के लिए, या तो आप इसके ऊपर क्लिक करो या फिर कंट्रोल वन के ऊपर क्लिक करो, या फिर आपके पास एक शॉर्टकट और मेथड होता है, आप इसके ऊपर राइट क्लिक करो और राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा फॉर्मेट सेल, और फॉर्मेट सेल के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करते हो तो आपका यहाँ पे बॉक्स ओपन होके आ जाता है। और यहाँ पे देखिए गाइस, इसने हमारे यहाँ पे डेट शो कर रखी है। अब मैं क्या कर सकता हूँ, अपनी डेट का यहाँ से फॉर्मेट चेंज कर सकता हूँ, जो भी फॉर्मेट मुझे रखना है वो मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस मैं यहाँ पे डेट का फॉर्मेट ये सिलेक्ट करता हूँ और उसके बाद ओके के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखो अब क्या लिखा हुआ आ रहा है, डेट लिखी हुई आ रही है और मंथ का नंबर नहीं आ रहा है, क्या आ रहा है, नाम आ रहा है। तो इसी तरीके से आप डेट का फॉर्मेट चेंज कर सकते हो, नंबर का फॉर्मेट चेंज कर सकते हो, और उसी के साथ आप क्या कर सकते हो, अपने नंबर को करेंसी में कन्वर्ट कर सकते हो। किस तरीके से कन्वर्ट कर सकते हो, करेंसी का सिंबल लगा के। तो मैंने यहाँ पे नंबर को सिलेक्ट करा और नंबर को सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल वन प्रेस करा ताकि मेरा फॉर्मेट सेल ओपन होके आ जाए। और अब मैं क्या करता हूँ, करेंसी को सिलेक्ट कर लेता हूँ। और जैसे ही मैंने यहाँ पे करेंसी को सिलेक्ट करा तो बाय डिफॉल्ट इसने मेरी लोकेशन को एक्सेस करके यहाँ पे रुपीस दिखा रखा है। और जैसे ही मैं ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखो मेरा करेंसी का सिंबल आ गया। इसी तरीके से अगर आपकी कंट्री कोई और सी है तो आप क्या करोगे, कोई और सा सिंबल यूज कर सकते हो। मैं दिखाता हूँ कैसे करोगे आप। कंट्रोल वन, कंट्रोल वन करने के बाद आप क्या करोगे, यहाँ पे जाओगे। यहाँ पे जाने के बाद आप कोई सी भी करेंसी का सिंबल यूज कर सकते हो, डॉलर वगैरह का। तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ इंग्लिश ऑस्ट्रेलिया और उसके बाद ओके कर देता हूँ मैं। तो यहाँ पे देखो डॉलर का सिंबल लग के आ गया। तो गाइस ये होता है आपका Cell Formatting. और इसके बाद अब मैं आपको बताऊंगा कि आप एक्सेल के अंदर कितने टाइप का डेटा एंटर करते हो। तो गाइस आपने कभी नोटिस करा होगा कि कभी भी अगर हम एक्सेल के अंदर टेक्स्ट को एंटर कराते हैं तो वो हमेशा क्या होता है, लेफ़्ट साइड से स्टार्ट होता है। लेकिन अगर मैं कोई नंबर एंटर करता हूँ तो वो क्या जाता है हमारा? राइट साइड में जाता है। इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पर कुछ इस तरीके से लिख देता हूँ ट्रू या फिर फॉल्स तो फिर वो क्या आता है? मिड में आता है। तो गाइस टेक्स्ट जो होता है आपका लेफ़्ट साइड से स्टार्ट होता है और जो आपका नंबर होता है वो राइट साइड से स्टार्ट होता है। और इसी तरीके से आपका जो ट्रू और फॉल्स होता है मतलब बुलियन वैल्यू जो होती है, वो क्या होती है? मिड में आती है। तो गाइस ये थी Excel के अंदर Cell Formatting और उसी के साथ हमने देखा कि अगर हम कोई टेक्स्ट एंटर करते हैं, वो जाता है लेफ़्ट साइड में और कोई नंबर एंटर करते हैं तो वो जाता है राइट साइड में और हम कोई ट्रू या फिर फॉल्स वाली वैल्यू एंटर करते हैं, वो आती है आपके सेंटर में। इसी के साथ मैं वीडियो को स्टॉप करता हूँ और अगर आपको किसी भी टॉपिक के अंदर कुछ भी डाउट वगैरह है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। Okay guys, bye bye, thank you.